माननीय तेलंगाना के प्रभारी राष्ट्रीय महामंत्री श्री तरुण चुग जी, अध्यक्ष तेलंगाना के भाजपा के Bandi Sanjay जी और वरिष्ठ नेता जो भी मंच पर है, Teenmar Mallanna ये नाम तेलंगाना समाज में तो बहुत पॉपुलर है, पर मैं जो नॉर्थ इंडिया के जो जर्नलिस्ट मित्र हैं यहाँ पे पत्रकार है, वो दो तीन बात आपके सामने रखना चाहता हूँ। ये ऐसे व्यक्ति है, जैसे चुग साहब ने कहा, एक लाख चालीस हजार ग्रेजुएट्स ने इनको वोट दिया है। वो ग्रेजुएट कॉन्स्टिट्यूएंसी 35 असेंबलीज कवर करता है और पांच, तकरीबन पांच पार्लियामेंट कवर करता है। ये इंडिपेंडेंट खड़कर क्लोज सेकंड आए हैं और सबसे महत्वपूर्ण जानकारी ये है, इनको हराने केसीआर सरकार ने 100 करोड़ तक खर्च किया होगा और ज्यादा ही किया होगा, पर ये ऐसे व्यक्ति है जिनको जनता वोट भी देती है और नोट भी देती है। इनके जेब से 5 लाख से कम ही खर्चा हुआ है वो इलेक्शन में। ऐसा जो परिवर्तन है, एक सांसद होने के नाते मोदी जी के नेतृत्व में देश में स्पेशली जो रीजनल पार्टीज मजबूत है, जिधर इलेक्शन में हंड्रेड्स ऑफ क्रोर्स खर्च करते हैं, उसमें तेलंगाना नंबर 1 पे है। ये परिवर्तन जो है, ये खर्चा कम करने के लिए ऐसा, ऐसे लोगों की जरूरत है और वो मोदी जी के नेतृत्व में ही जरूरत है। इनका मैं दिलो जान से आज भारतीय जनता पार्टी में स्वागत करता हूं और उनको भगवान उनको राजनीति में, जैसे वो जर्नलिस्ट में बहुत पॉपुलर बने, राजनीति में भी वो ऐसी बढ़े, ये मैं आकांक्षा करता हूं। धन्यवाद। माननीय तेलंगाना के प्रभारी राष्ट्रीय महामंत्री श्री तरुण चुग जी, अध्यक्ष तेलंगाना के भाजपा के Bandi Sanjay जी और वरिष्ठ नेता जो भी मंच पर है, Teenmar Mallanna ये नाम तेलंगाना समाज में तो बहुत पॉपुलर है, पर मैं जो नॉर्थ इंडिया के जो जर्नलिस्ट मित्र हैं यहाँ पे पत्रकार है, वो दो तीन बात आपके सामने रखना चाहता हूँ। ये ऐसे व्यक्ति है, जैसे चुग साहब ने कहा, एक लाख चालीस हजार ग्रेजुएट्स ने इनको वोट दिया है। वो ग्रेजुएट कॉन्स्टिट्यूएंसी 35 असेंबलीज कवर करता है और पांच, तकरीबन पांच पार्लियामेंट कवर करता है। ये इंडिपेंडेंट खड़कर क्लोज सेकंड आए हैं। और सबसे महत्वपूर्ण जानकारी ये है, इनको हराने केसीआर सरकार ने 100 करोड़ तक खर्च किया होगा और ज्यादा ही किया होगा, पर ये ऐसे व्यक्ति है जिनको जनता वोट भी देती है और नोट भी देती है। इनके जेब से 5 लाख से कम ही खर्चा हुआ है वो इलेक्शन में। ऐसा जो परिवर्तन है, एक सांसद होने के नाते मोदी जी के नेतृत्व में देश में स्पेशली जो रीजनल पार्टीज मजबूत है, जिधर इलेक्शन में हंड्रेड्स ऑफ क्रोर्स खर्च करते हैं, उसमें तेलंगाना नंबर 1 पे है। ये परिवर्तन जो है, ये खर्चा कम करने के लिए ऐसा, ऐसे लोगों की जरूरत है और वो मोदी जी के नेतृत्व में ही जरूरत है। इनका मैं दिलो जान से आज भारतीय जनता पार्टी में स्वागत करता हूं और उनको भगवान उनको राजनीति में, जैसे वो जर्नलिस्ट में बहुत पॉपुलर बने, राजनीति में भी वो ऐसी बढ़े, ये मैं आकांक्षा करता हूं। धन्यवाद।